तो हेलो एंड welcome again दोस्तों, Fukrey three movie की आज box office collection के बारे में बात करेंगे।
Hello and welcome again. Movie के बारे में
तो fukrey three की बात करेंगे। fukrey three ने कल बारह दिन कंप्लीट करके आज तेरहवें दिन में एंट्री मार ली है। भाई साहब ये जो नई ताज़ी फिल्म आई है ना, मिशन रानीगंज हो गई, उसके बाद सनी देओल के बेटे की दोनों मूवी आई है, उसके बाद वो वल्गर वाली कौन सी मूवी है, thank you for coming, हाँ वो भी आई है।
रानीगंज दोनों मूवी आई है। वल्गर वाली कौन सी movie
तो ये सब रनिंग चल रही है थिएटर्स में, लेकिन बाय गॉड उन दोनों की तो धज्जियाँ उड़ी पड़ी है, दो दोनों मूवी की, thank you for coming movie की।
वो भी आई है। रनिंग चल रही है में, लेकिन बाई गॉड धज्जियाँ उड़ी पड़ी दोनों। Thank you for coming.
लेकिन मिशन रानीगंज यस ये टिकी हुई हैं।
Raniganj
fukrey three एक अलग ब्रांडिंग जो इन्होंने सेट करी थी उसी लेगेसी को ये शानदार तरीके से आगे बढ़ाते हुए चल रहे हैं।
जो उन्होंने सेट लेगेसी को शानदार तरीके से आगे चल रहे हैं।
हाँ fukrey three का मैं बताऊंगा बजट कंप्लीट करके ये प्रॉफिट कमा चुकी हैं।
थ्री का मैं बताऊंगा बजट कंप्लीट
यस अगर इन्हें सुपर हिट भी बोल दें तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन मिशन रानीगंज अभी नीचे है, अभी अंडर the progression है, तो ये अभी बजट रिकवरी नहीं कर पाई है।
सुपर हिट भी बोल रानीगंज नीचे है, प्रोग्रेस तो बजट रिकवरी
जब बजट रिकवरी कर लेगी तो हम इसको भी हिट या सुपर हिट बोल सकते हैं, लेकिन अभी बिलो एवरेज से आगे चल रही है।
अभी बिलो
तो अभी बात करते हैं मिशन रानीगंज के बारे में, लेकिन उससे पहले मैं आपको और बताऊं, दो फिल्में और चल रही हैं, मतलब इस टाइम पे बहुत सा क्राउड है थिएटर हाउस में।
पहले मैं आपको और और चल रही हूँ, मतलब इस टाइम पे बहुत सा क्राउड
मैं अगेन एंड अगेन कह रहा हूं कि बहुत क्राउड है, लेकिन दोनों मूवी जो सनी देओल के बेटे की है और thank you for coming, इन दोनों की ना धज्जियाँ उड़ी पड़ी है।
अगेन कह रहा हूँ बहुत क्राउड है, दोनों जो सनी देओल के बेटे की thank you
वैक्सीन वॉर की तो कहीं बात ही नहीं हो रही, the great Indian family की तो भी बात ही नहीं हो रही, इराडिकेट हो चुकी हैं ये।
फैमिली की इराडिकेट हो चुकी है, जगह चल रही होंगी कोई चर्चा तो इनके बारे में बात टाइम वेस्ट करके कोई फायदा नहीं।
हाँ कुछ एक जगह चल रही होंगी बट कोई चर्चित नहीं है, तो इनके बारे में बात करके टाइम वेस्ट करके कोई फ़ायदा नहीं है। साथ ही दोनों मूवी की अगर मैं बात करूँ, ये जो मिशन रानीगंज के साथ ही रिलीज़ करी गई थी सनी देओल के बेटे की दोनों मूवी और thank you for coming, पर इन दोनों मूवी को ना बिल्कुल शोज नहीं मिल रहे हैं।
मूवी की अगर मैं बात करूँ, मिशन रानी साथ ही रिलीज करी दोनों thank you for coming, दोनों
अगर मैं ये कहूँ कि इन दोनों फिल्मों को ओ टी टी प्लेटफॉर्म्स पर रिलीज़ कर दिया जाता तो बाय गॉड वहाँ से ये अच्छी ही कमाई करके ले जाती।
दोनों फिल्मों को बाय गॉड वहाँ से कमाई करके
खैर इनके बारे में बात नहीं करते, लेकिन हाँ बात करते हैं fukrey three के कलेक्शन के बारे में।
बात करते हैं कलेक्शन के बारे
fukrey three क्या ग्रोथ कर रही है, तो भाई साहब fukrey three ने जो ब्रांडिंग सेट करी है उसका फुल फ़ायदा उठा रहे हैं।
कर रही है, जो ब्रांडिंग फ़ायदा उठा रहे हैं, रेस्पॉन्स
जैसी रेस्पॉन्स fukrey वन को देखने को मिला था, जैसा रेस्पॉन्स fukrey टू को देखने को मिला था, वही रेस्पॉन्स fukrey three में भी देखने को मिल रहा है।
देखने
मूवी को कंप्लीट करा गया था बजट के साथ, बताऊं तो पैंतालीस करोड़ के बजट में, और इस मूवी ने इसको बजट को रिकवरी कर ली है और प्रॉफिट की ओर आगे बढ़ चुकी है।
कंप्लीट करा गया था बजट के साथ पैंतालीस करोड़ के बजट, और इस मूवी ने बजट को रिकवरी कर ली है की ओर आगे बढ़ चुकी है।
तो इस पहले दिन का बताऊं तो फर्स्ट डे में eight point eight zero crore का कलेक्शन रहा, second day seven point eight three and third day eleven point six seven.
पहले दिन का बताऊं, first day में collection रहा, second day seven point eight three, third day eleven point.
तो पहले तीन दिन में अट्ठाईस करोड़ का ह्यूज कलेक्शन ये मूवी कर चुकी थी, जबकि मिशन रानीगंज आज छठे दिन में भी सिर्फ चौबीस करोड़ का कलेक्शन कर पा रही है।
पहले अट्ठाईस मिशन रानीगंज छठे दिन में कर नॉर्थ कमाई कर रहे हैं।
सिर्फ नॉर्थ बेल्ट से ये मूवी कमाई कर रही है। बात करें संडे फोर्थ डे में कैसी कमाई थी, fifteen point one eight crore की।
बात डे में कैसी कमाई, fifteen point one eight Monday day में six nine crore, day one
Monday fifth day में eleven point six nine crore, sixth day Tuesday four point one one crore. इसी के साथ सिक्स्थ डे और सेवन्थ डे में भी अच्छी खासी कमाई करते हुए मूवी ने पहला हफ्ता शानदार तरीके से कंप्लीट करते हुए sixty six point zero two crore की ह्यूज कलेक्शन अपने खाते में रख ली थी।
सेवन मूवी शानदार तरीके हुए point zero
इसी के साथ बात करें आठवें दिन यानी सेकंड फ्राइडे कैसे रही कमाई, दो पॉइंट तीन एक करोड़। नौवें दिन में सेकंड सैटरडे में चार पॉइंट ज़ीरो दो करोड़ की कमाई रही और वहीं दसवें दिन संडे मतलब सेकंड संडे में चार पॉइंट एक एक करोड़ की इस मूवी ने कर ली थी। बात करें ग्यारहवें दिन की तो Monday one point four one crore का कलेक्शन मूवी ने करा और अच्छी खासी कलेक्शन करी है। जबकि fukrey 3 के पास कोई ऐसे बड़े बड़े चेहरे नहीं है, अक्षय कुमार जैसे चेहरे नहीं है या फिर शाहरुख खान, कोई भी आप बॉलीवुड के बड़े फेस ले लो वैसे कोई चेहरे नहीं है। सिर्फ पंकज त्रिपाठी हैं, उसके बाद पुलकित सम्राट हैं, अपने लाली पाजी हैं और choocha सिंह, वरुण शर्मा रोल, जो ये सारे एक्टर्स हैं ये हमेशा सपोर्टिंग रोल में ही आते हैं और इन्होंने बहुत ही अच्छी कलेक्शन मैं कह रहा हूँ करी है। तो यस, पहले ग्यारह ही दिनों में मूवी ने टोटल कमाई कर ली थी सतहत्तर पॉइंट आठ सात करोड़ का ह्यूज ह्यूज कलेक्शन। यस, ये जो जवान के रेज को झेल पाई है, जवान की जो आग धधकती आग थी उसके सामने टिक पाई है कौन, fukrey 3. वरना और कोई भी जितनी भी मूवी आई बाय गॉड जवान के सामने सब धराशायी होगी। ये सनी देओल के बेटे की जो दोनों मूवी है, thank you for coming आई जो मिशन रानीगंज के साथ आई थी, ये सारी मूवीज़ कहीं ना कहीं जवान की वजह से ही पिटी हैं। साथ में मिशन रानीगंज ने भी इनको खदेड़ा है, उसके बाद fukrey 3 ने भी खदेड़ा है। विकी कौशल की the great Indian family तो उसके तो नाम ही नहीं आ रहा है अब। गदर टू भी अब कहीं ना कहीं ख़त्म ही हो चुकी है, लेकिन गदर टू काफ़ी लंबे समय तक थिएटर में राज करके गई है। लेकिन बाय गॉड हैट्स ऑफ है उस लेगेसी को, हैट्स ऑफ है सनी देओल के स्टारडम को। बात करें कल यानी बारहवें दिन यानी सेकंड ट्यूसडे कैसी ग्रोथ रही, भाई साहब अमेजिंग ग्रोथ रही। मैं कह रहा हूँ वर्किंग डे होने के बावजूद भी अच्छी खासी कमाई अपने खाते में लेके आई है fukrey 3. और साथ में इतना कंपटीशन होने के बावजूद मिशन रानीगंज, जवान जैसी मूवी का कंपटीशन होने के बावजूद, क्योंकि ये आग फाड़ कमाई कर रही है, लेकिन कहीं ना कहीं जो दो दो तीन फिल्में और हैं वो भी इसके सोच खा रही हैं, तो उसके बावजूद fukrey 3 ने बहुत ही अच्छी कलेक्शन करी है। By God one point three zero crore की ह्यूज कलेक्शन करी है। और अभी तक मतलब कल एंड ऑफ the day तक मूवी ने उन्यासी करोड़ की अमेजिंग कलेक्शन कर ली थी। बात करें आज यानी तेरहवें दिन यानी सेकंड वेडनेसडे कैसी ग्रोथ चल रही, तो आज भी सॉलिड कमाई करते हुए मूवी नजर आ रही है और आठ से दस परसेंट की ऑक्यूपेंसी के साथ अपने खाते में इस मूवी ने रखा है। और यस, कुछ एक जगह अच्छे खासे सोच के साथ ये मूवी जबरदस्त ट्रेंड कर रही है, लेकिन वेडनेसडे वर्किंग डे होने के कारण मूवी सिर्फ एक पॉइंट तीन ज़ीरो करोड़ की कलेक्शन करते नजर आ रही है। अगर इसके कंपटीशन में कोई और नहीं होता, लाइक मिशन रानीगंज नहीं होती, लाइक जवान मूवी जो अभी चल रही है वो ना होता, तो बाय गॉड यही कलेक्शन आज हमें वर्किंग डे में चार करोड़ के आसपास देखने को मिल जाता। लेकिन बाय गॉड फिर भी मैं कहूँगा कि जो लेगेसी इन्होंने सेट करी है उसके दम पर ये मूवी अंडरडॉग मूवी है, मैं इसे अंडरडॉग ही मूवी कहता हूँ क्योंकि यहाँ पर कोई भी ऐसे चेहरे नहीं हैं कि उनकी वजह से मूवी चले, बस अपने कंटेंट के बेस पर ये मूवी अपने दम पर चल रही है बाय गॉड, इतने कंपटीशन के बावजूद भी। और टोटल अस्सी पॉइंट चार पाँच करोड़ का ह्यूज ह्यूज कलेक्शन करते नजर आ रही है आज एंड ऑफ the day तक। और बजट था इसका पैंतालीस करोड़ का, तो वही मैं कह रहा हूँ प्रॉफिट बहुत अच्छा कमा लिया है मूवी ने। और यस, इसे ब्लॉकबस्टर अगर कहें कोई छोटी मोटी बात नहीं है, लेकिन यस अगर ये मूवी सौ करोड़ कंप्लीट कर जाती है तो बाय गॉड ब्लॉकबस्टर हिट की लिस्ट में ये नंबर वन पर आ जाएगी, ब्लॉकबस्टर हिट की लिस्ट में ये अपना नाम दर्ज कर लेगी। लेकिन अभी सुपर डुपर हिट के साथ, इस टैग के साथ ये ज़बरदस्त ट्रेंडिंग कर रही है, ज़बरदस्त हुंकार भर रही है। तो अभी आप लोगों ने मिशन रानीगंज मूवी और fukrey 3 दोनों ही देख लिए, तो आपको दोनों में से कौन सी बेस्ट मूवी लगी और कौन सी मूवी कितनी कमाई कर सकती है ये आप लोग बताएंगे नीचे कमेंट बॉक्स पर। क्या मिशन रानीगंज फ्लॉप हो जाएगी जो अभी आज चौबीस करोड़ की कमाई करते नजर आ रही है, जिसका बजट पचपन करोड़ है, क्या पचपन करोड़ भी कंप्लीट नहीं कर पाएगी अक्षय कुमार की मिशन रानीगंज? जो भी आपकी राय है नीचे कमेंट बॉक्स पर बता के जाना। fukrey 3 और कितनी कमाई कर सकती है, मैं मान के चल रहा हूँ एक सौ बीस करोड़ का कलेक्शन, लाइफ टाइम कलेक्शन तो ये मूवी कर ही सकती है। तो जो भी आपकी राय है नीचे कमेंट बॉक्स पर जरूर बता के जाना। और बाकी दोनों मूवी आपने देख ली तो आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा वही बता के जाना। मिलते हैं अगली वीडियो में, जय हिंद।